Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में AEW के pay per view Forbidden Door पर अपना रिव्यू पेश करूंगी, जिसमें रहे हैं नाइन मैचेस। तो वो कौन कौन से मैचेस थे और क्या क्या हुआ और कौन कौन जीता, जानने के लिए पूरी वीडियो वॉच करें। तो चले देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। First match MJF versus Hiroshi Tanahashi for the AEW World Heavyweight Championship के लिए बिगन हुआ, जिसमें एंड में इवेंचुअली MJF ने चालाकी से अपनी डायनामाइट रिंग रेफरी की नज़र से बचाकर हिरोशी तानाशाही पर अटैम्प्ट की और इस तरह से अपनी चैम्पियनशिप को रिटेन कर लिया। इसके बाद second match Cm Punk versus Satoshi का बिगिन हुआ, जो कि टूर्नामेंट का मैच था, जिसमें एंड में इवेंचुअली Cm Punk विनर रहा। थर्ड मैच इसके बाद ऑरेंज कैसिडी की ऑल इंटरनेशनल चैम्पियनशिप के लिए फैटल फोर वे बिगिन हुआ, जिसमें ऑरेंज कैसिडी ने Daniel Garcia, Zack Sabre and Shibata से अपनी चैम्पियनशिप को डिफेंड किया। इसके बाद fourth match IWGP World Heavyweight Champion Sanada versus Jack Perry का हुआ, जिसमें एंड में इवेंचुअली सनाडा ने अपनी चैम्पियनशिप को डिफेंड कर लिया और after the match Jack Perry ने गुस्से से अपने पार्टनर हुक पर अटैक कर दिया और हील टर्न कर लिया। इसके बाद फिफ्थ मैच BCC ने दी इलीट के साथ ten man tag team match किया, जिसमें Jon Moxley का friend Eddie Kingston the Elite की टीम में था। मैच में जब Jon Moxley And Eddie Kingston एक दूसरे के सामने आए तो दोनों ने ज़बरदस्त एक्शन दिया। इस मैच में एक दफ़ा यंग बक्स ने double super kick Jon Moxley पर अटैक की, बट Jon Moxley हट गया और एडी किंगस्टन को डबल सुपर किक लग गई और मैच के एंड में इवेंचुअली ईशी ने व्हीलर यूथा पर अपना फिनिशर ब्रेन बस्टर अटैम्प्ट करके ये मैच विन कर लिया। After the match Eddie Kingston and Young Bucks में खटपट नज़र आती है, because Eddie Kingston Young Bucks से नाराज़ होता है कि उन्होंने एडी किंगस्टन पर डबल सुपर किक क्यों अटैम्प्ट की। तो let's see कि एडी किंगस्टन का हील टर्न कब होता है। इसके बाद six match AEW women champion Toni Storm versus IWGP women champion Willow Nightingale के बिटवीन होता है, जिसमें रेफरी दी आउटकास्ट को रिंग साइड से इजेक्ट कर देता है, बट फिर भी Toni storm खुद अकेले ये मैच विन करके अपनी चैंपियनशिप को रिटेन कर लेती है। और after the match Saraya and Ruby Soho आकर Toni storm के साथ सेलिब्रेशन करती हैं, जिसे back stage Britt Baker and Willow Sky watch कर रही होती हैं। तो let's see कि आगे इनके दरमियान क्या होता है। इसके बाद seven match Kenny Omega versus Will Ospreay का बिगिन हुआ, जिसमें डॉन कैलिस रिंग साइड पर सिक्योरिटी के साथ मौजूद थे। मैच वाज ब्रूटल और एंड में डॉन कैलिस ने विल ओस्प्रे को स्क्रू ड्राइव दिया, जिसे विल ओस्प्रे ने कीनी ओमेगा पर अटैम्प्ट किया, बट इसके बावजूद भी I don't know how Kenny Omega ने किक आउट कर दिया। बट फिर विल ओस्प्रे ने अपना फिनिशर लगाकर कीनी ओमेगा को पिन करके ये मैच विन कर लिया और IWGP United State championship हासिल कर ली। इसके बाद eight match Chris Jericho, Sammy Guevara and Suzuki versus Sting, Darby Allin and Onita का बिगिन हुआ, जिसमें सैमी गुवेरा ने स्टिंग पर स्प्लैश लगाकर स्टिंग को टेबल पर स्मैश कर दिया। एंड में अनीटो ने सुजुकी पर पिन करके ये मैच विन कर लिया, जिस पर Chris Jericho गुस्सा होता है। इसके बाद ninth match main event in the evening Bryan Danielson versus Okada का बिगिन होता है। Match was good. इस मैच में ब्रायन डैनियलसन एंड ओकाडा ने अपने अपने फिनिशर एक दूसरे पर अटैम्प्ट किए, बट दोनों ने किक आउट किया और एंड में ब्रायन डैनियलसन ने ओकाडा को न्यू सबमिशन मूव लगाकर ये मैच विन कर लिया और यहीं पे शो ऑफ हुआ है। तो आपको Forbidden Door कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन प्रेस कर दे और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। तो तब तक stay happy, stay healthy and keep watching my videos. Good bye.